बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी का Sportsyaari के चैनल पर। सबसे बड़ी चीज आज शुरू होने जा रही है इस पूरे साल की इंडियन CRICKET के लिए। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल का आज आखिरकार आगाज होने जा रहा है। दोनों टीमें जरूर तैयार हैं, लेकिन सबसे जरूरी पहलू पर पहले नजर डाल लेते हैं कि आखिरकार डे वन का WEATHER किस तरह से रहने वाला है केनिंगटन ओवल LONDON के मैदान का। ये WEATHER फोरकास्ट इस समय आप सभी की स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है। जिस तरह आप देख सकते हैं जी, पहला दिन फिलहाल के लिए कोई भी चिंता की बात हमें नहीं नजर आ रही है। LONDON के समय के अनुसार सुबह 11 बजे मुकाबला शुरू हो जाएगा। 11 बजे तापमान 17 डिग्री, कुछ हद तक सनी वहां पर रहेगा। उसके बाद शाम को 6 बजे तक मुकाबला चलना है, तब भी आपको सनी नजर आ रहा है। 11 से लेकर शाम के 6 बजे तक जो मिनिमम तापमान है वो 17 डिग्री, मैक्सिमम 21 डिग्री है। बारिश के चांसेस लगभग ना के बराबर हैं। मतलब अब ये साफ-साफ हमें नजर आ रहा है जी कि पहला दिन पूरी तरह से क्लियर रहने वाला है और हमें एक फुल गेम डे वन पे तो देखने को जरूर मिलने वाला है। लेकिन इसी के साथ में WEATHER फोरकास्ट के साथ अब नजर डाल लेते हैं पिच के ऊपर कि इस मुकाबले की जो पिच है उसके ऊपर क्या अपडेट आ रहा है। पिच इस समय आप सभी की स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रही है। कल शाम को पिच के ऊपर एक नया अपडेट हुआ जब हम सभी ने देखा कि पहले इंडिया की टीम ने अपना ऑप्शनल PRACTICE SESSION किया, फिर ऑस्ट्रेलियन टीम का PRACTICE SESSION खत्म हुआ, तो उसके बाद लगभग 3 मिलीमीटर वहां पर घास को और काट दिया गया। पहले 9 मिलीमीटर घास थी, फिर 3 मिलीमीटर उसे काट दिया गया, जबकि अब 6 मिलीमीटर की जो है वो घास रह गई है इस पिच के ऊपर। लेकिन फिलहाल के लिए जो सबसे बड़ा और इंपॉर्टेंट अपडेट आपको देना था WEATHER फोरकास्ट को लेकर, WEATHER फोरकास्ट डे वन का पूरी तरह से क्लियर है। किसी भी तरह के बारिश के कोई भी अनुमान और चांसेस वहां पर नहीं नजर आ रहे हैं, जिस तरह आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। लेकिन बड़ी दिक्कत हमें कहां पर नजर आ रही है? पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, ये तीनों दिन साफ नजर आ रहे हैं। जहां दिक्कत है वो है चौथे पांचवें दिन पर, यानी कि 10 और 11 जून को बारिश नजर आ रही है। यहां तक कि 12 जून जो कि रिजर्व डे है उस पर भी बारिश नजर आ रही है। लेकिन फिलहाल मुकाबला शुरू होने में जहां लगभग 2 से 3 घंटे का समय बाकी है, उससे पहले की ये WEATHER रिपोर्ट जो बताती है कि इंग्लैंड का WEATHER आज ना ही बदले, जो अक्सर काफी तेजी से बदलता रहता है। अभी तक तो ये मौसम काफी साफ है और उम्मीद है हमें देखने को मिलेगा पहला दिन WTC के फाइनल का पूरा साफ और एक शानदार क्रिकेटिंग एक्शन से भरा हुआ। जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए Sportsyaari के चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, और अभी के लिए हमें दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।